अपने कैलेंडर में एक डेट देखो, 28 सितंबर 2023। इस दिन कुछ ऐसा होने वाला है जिसको देख के हर हिंदू दुखी होता है। ना तो हम उस चीज़ को रोकना चाहते हैं और ना ही रोक सकते हैं, जो कि है Ganpati Visarjan. और अगर इतना ही दुख हमको हर साल गणपति जी के विसर्जन पे होता है तो उसको करते ही क्यों हैं? अब गणपति जी अपने आप में बहुत ही ज़्यादा विचित्र भगवान है। पहली बात तो उनका सर एक हाथी का है, उनकी सवारी एक मूषक की है और उन्होंने अपने पेट पे एक सांप को बांध रखा है। और इन सभी के पीछे एक बहुत ही ज़्यादा डीप मैसेज है और लास्ट वाला तो बिल्कुल मिस मत करना। तो सबसे पहले एक बेसिक क्वेश्चन कि हम लोग ganesh chaturthi मनाते ही क्यों हैं? और ये सेम क्वेश्चन मैंने अपने कई सारे महाराष्ट्रियन फ्रेंड से भी पूछा और दुख की बात तो ये है कि वो हर साल इसको मनाते हैं पर इसके पीछे का रीज़न उनको नहीं पता। अब इसके पीछे की स्टोरी है बहुत ही ज़्यादा पुरानी है। जब वेद व्यास जी को महाभारत जैसा विशाल ग्रंथ लिखना था तो उनको एक कुशल लेखक चाहिए था। इसके लिए उन्होंने ब्रह्मा जी को प्रसन्न करा और ब्रह्मा जी ने बताया कि ये कार्य सिर्फ गणपति जी कर सकते हैं। उसके लिए उन्होंने पहले शिव जी को प्रसन्न करा और उनसे गणपति जी को मांगा। तो फिर कैलाश से चल पड़े गणपति जी वेद व्यास की कुटिया तक। तो इस महान ग्रंथ को लिखने से पहले वेद व्यास जी ने कुछ अपनी शर्तें रखी कि कोई भी श्लोक लिखने से पहले तुमको उसका अर्थ पूरा समझना पड़ेगा ताकि उसका जो अर्थ मैं समझाना चाह रहा हूँ वही श्लोक में भी उतरे, क्योंकि आगे जाके ये ग्रंथ जो है लोगों को एक मार्गदर्शन करेगा। क्योंकि ऐसा बोला जाता है कि जितने भी कैरेक्टर्स महाभारत ग्रंथ के अंदर हैं वो आपको रियल लाइफ में देखने को मिलेंगे, चाहे वो धृतराष्ट्र हो, चाहे वो भीष्म पितामह हो, चाहे वो दुर्योधन हो या फिर अर्जुन। और उसको पढ़ के आपको समझ आएगा कि अगर आप ये रास्ता फॉलो करोगे तो लास्ट में आपको एंड गोल क्या मिलेगा। और वहीं गणपति जी ने भी बोला कि आप बीच में बोलते बोलते रुकोगे नहीं, मैं इसको निर्प्रवाह रखना चाहता हूँ। और वेद व्यास जी ने अपनी तरफ से भगवान Ganesh को नैवेद्य खिलाने को भी बोला। वो एक फूड का ऐसा टाइप है जो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है और इसी कारण आज भी उनको स्वादिष्ट भोजन करा जाता है जब वो हमारे घर पर आते हैं। और ये पूरा कार्य 10 दिन तक चला। बीच में काम करते करते एक बार तो गणपति जी का कलम ही टूट गया और उनको कार्य निर्प्रवाह रखना था और वो तो खुद ही विघ्न हरता है, तो उन्होंने अपना एक दांत ही तोड़ दिया इस कार्य को पूरा करने के लिए, इसीलिए उनको एक दंत भी कहा जाता है। और इस काम को लगातार करते करते गणपति जी का शरीर बहुत ही ज़्यादा गर्म हो गया। इसी वजह से 10वें दिन वेद व्यास जी ने उनको विसर्जित करके उनका टेम्परेचर कंट्रोल में लाए। पर जिस टाइम पीरियड में त्यौहार आता है वो बहुत ही ज़्यादा Scientific वैल्यू भी रखता है हमारे लिए। अभी जो हमारे आसपास का मौसम है ये बीमारियों के लिए बेस्ट है। डेंगू भी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है और जितने भी वायरल फीवर होंगे अभी होंगे, और इसी कारण हमको स्वादिष्ट और इम्यूनिटी वाले भोजन खिलाए जाते हैं। हम लोग ganesh chaturthi के 10 दिन तक अपने आप को साफ रखते हैं, पूजा करते हैं, इसलिए मन भी साफ रहता है, एक फेस्टिव माहौल रहता है तो आसपास के लोग भी खुश रहते हैं और इससे इनडायरेक्ट हमारी इम्यूनिटी भी बूस्ट रहती है। तो हुए ना हमारे गणपति जी हमारे विघ्नहर्ता। और ये तो वो चीजें हैं जो हमको सामने दिख जाती है या फिर डायरेक्टली समझ में आ जाती है, पर गणपति जी को समझना इतना भी आसान नहीं है। जैसे कि गणपति जी एक मूषक की सवारी क्यों करते हैं। अब दोनों को देखा जाए तो आपस में बिल्कुल ही अलग हैं। गणपति जी इतने ज़्यादा विशाल, इतने ज़्यादा भारी और दूसरी तरफ एक छोटा सा मूषक, ये तो बहुत नाइंसाफ़ी लगती है। पर अगर आप इनको ध्यान से समझोगे तो सब कुछ समझ में आ जाएगा। अब ये कहानी तो सबने सुनी होगी कि जो मूषक था वो एक दानव था।
जो कि अपनी शक्तियों का गलत प्रयोग करते हुए सबको परेशान कर रहा था। और जब उसका पाला गणपति जी से पड़ा तो उसको अपनी मुंह की खानी पड़ी और वो अपनी माफ़ी मांगते मांगते उनका सेवक बन गया। अब इसको दूसरी तरह से समझते हैं। गणपति जी रिप्रेजेंट करते हैं एक हाथी को, जो कि अपने रास्ते में आने वाली हर चीज़ को दबा कर देता है, पर फिर भी एक कंट्रोल में है। हाथियों को एक जेंटल जायंट कहा जाता है और हाथी जो है साइंटिफिकली अगर हम देखें तो बहुत ही होशियार है। इंसानों के दिमाग जितने न्यूरॉन्स होते हैं, हाथी के दिमाग में उससे बहुत ही ज़्यादा होते हैं। और दूसरी तरफ एक चूहे को देखो, जो कि एक अनकंट्रोल माइंड है। वो हर तरफ भागता रहता है, हर छोटी सी छोटी चीज़ से अट्रैक्ट होता रहता है। छोटे से पिन गिर जाएगी तो वहाँ से डर के भाग जाएगा, कुछ छोटा सा खाने को मिल जाएगा तो उसके लिए वो अपनी जान लगा देगा। और हमेशा अपने इसी नेचर की वजह से उसको हम लोग अपने घर से भगा देते हैं, क्योंकि वो अगर रहेगा तो सब कुछ काट के दबा कर देगा। तो वहीं जब गणपति जी एक मूषक पे बैठते हैं तो ये सिम्बोलाइज करते हैं कि कैसे एक जो कंट्रोल माइंड है उसको काबू में करा जा सकता है, और वो कैसे विघ्नहर्ता के रास्ते पे चल के गणपति जी की पूजा करके उनसे सीख कर। और जब गणपति जी अपने मूषक पे सवार होते हैं और उनको चित्र देखने को मिलता है तो उससे ये समझाने का प्रयास करा जाता है कि अगर आप गणपति जी की तरह मूषक को अपने कंट्रोल में रखोगे तो आपके सारे विघ्न अपने आप ही खत्म हो जाएंगे। इसी वजह से गणपति जी को विघ्नहर्ता बोला गया है। तो अब इतना तो सबको समझ में आ ही गया होगा कि गणपति जी एक मूषक की सवारी क्यों करते हैं और उनको विघ्नहर्ता क्यों बोला जाता है। पर गणपति जी अपने पेट पे एक सांप को बांध के क्यों रखते हैं? अब इसके पीछे भी एक बहुत ही ज़्यादा डीप लॉजिक है। तो जैसे मूषक एक राक्षस था और उसको गणपति जी ने हराया, वैसे ही जो सर्प था ये भी एक राक्षस था और इसको हरा के गणपति जी ने अपने पेट पे बांध लिया। अब ये तो एक स्टोरी है, बट इसके पीछे की जो लॉजिक है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अब गणपति जी हमारे मूलाधार चक्र को रिप्रेजेंट करते हैं और ये हमारा सबसे ज़्यादा बेसिक, सबसे पहला चक्र होता है। और अगर आपने इसको मास्टर नहीं करा तो आप कुंडलिनी जागरण में आगे नहीं बढ़ सकते। इसी वजह से गणपति जी ने उस जगह पे एक सांप को बांधा हुआ है जो कि हमारी कुंडलिनी शक्ति को दर्शाता है। तो अगर आप गणपति जी का ध्यान करोगे, उनकी पूजन करोगे, उनके कदमों पे चलोगे, तो एक दिन आप उस सांप को खोल के उसको अपने कंट्रोल में कर पाओगे और अपनी कुंडलिनी शक्ति को जागृत कर पाओगे।
तो अगर आपको इस वीडियो का सेकंड पार्ट चाहिए तो नीचे कमेंट करो पार्ट टू। और कैसे इजिप्ट वाले भी हमारे ही भगवानों की पूजा करते हैं, अगर आपको ये जानना है तो इस वाली वीडियो पे क्लिक करो।